विशे के उपर चर्चा करने के लिए हमने आपको अम्मिंतित किया है। जैसे आपको मालूम है हर साल 25 डिसंबर को हमारे पूर्व परधान मंत्री और भारे रतन अटल बिहारी वाजपाई जी का जनम देबस होता है। और जो इनका ये जनम देबस 25 डिसंबर को होता है उसको हमारी भारती जनता पार्टी में एक तिहार के रूप में मनाये जाता है। जिसको हम शुषासन दिवस कहते हैं और ये जो शुषासन दिवस है ये दिवस को मनाने के लिए इस दिवस को समझने के लिए और इस दिवस के यहां तक पहुँचने के लिए भारती जनता पार्टी का 60-65 साल का बहुत बड़ा एक लंबा सफर है जो तैर करके यहां तक प वारा अंग्रेज जब आये थे तो उन्होंने शासन करना सिखा दिया लेकिन वाजपाई जी अपने बच्पन से ही जिस दिन से उनका जनम हुआ उसके बाद जो उनका पूरा एक सफर रहा है प्रजा परिश्यत से लेकर भारतिय जनता पार्टी बनने तक और उसके बाद जो सफर रहा है उसमें उनकी बहुत ही एक जिदोजयत रही है बहुत ही जादा उनकी स्ट्रगल रही है जिसमें उन्होंने एक शासन को शुषासन में कैसे बदला जाए उसके उपर बहुत सोच बचार किया और वो चीजें जो हैं उनके रोज के काम करने के ढंग में दिखती दिखती थी और जब हमारे माननिये पूरो परधान मंतरी अटल भारी बाजपईजी भारत अतन जब उनको मिला उससे पहले जब उनको मोका मिला परधान मंतरी बनने का तो उनोंने इस देश में शुषासन की नीव रखी कि शुषासन जो है वो क्यों जरूरी है और उसके माने क्या होते हैं उनका मानना ये था कि जो शुषासन होता है वो शुषासन के बाद जब उसमें अनुषासन जुड़ जाता है तो वो शुषासन होता है और जब तक आप उसमें शुषासन करते रहते हैं तो वो सिर्फ एक सरकार का काम करने का धंग हो सकता है, जिसमें सरकार एक जगा में बैठके और राजे करती है, लेकिन जब आप उसके बीच में कुछ बिंदू मिला देते हैं, तो वो शुशासिन बन जाता है, क्योंकि जो सरकारें,